तो मेरे सभी भाइयों को प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आपके सामने एक ऐसे प्रोडक्ट के बारे में जानकारी देना चाहता हूँ, क्योंकि ये प्रोडक्ट आपको दिखाना ज़रूरी है। बहुत सारे ऐसे कस्टमर हैं जिनको इस प्रोडक्ट के बारे में बिल्कुल भी ज्ञान नहीं है, और जब कोई घर के ऊपर रूफिंग का प्लान बनाता है तो वो चाहता है कि हमारी जो रूफ है वो लंबे समय तक अच्छी मजबूत चलती रहे, उसमें कोई भी प्रॉब्लम समस्या ना आए, क्योंकि मेन पार्ट होता है ट्रेस और परलिन। जो हमारी घर के ऊपर टीन सेट लगाए जाते हैं उसमें मुख्य अंग जो है वो परलिन है, क्योंकि परलिन के ऊपर ही हमारी सीट जो है वो इंस्टॉल की जाती है। तो साथियों, आज हम बात करने वाले हैं टाटा कंपनी के द्वारा निकाला गया एक ऐसा प्रोडक्ट जिसका नाम है स्मार्ट स्पेन। तो साथियों, मेरा नाम है अमन, मैं हिमाचल प्रदेश के जिला हमीरपुर से हूँ। तो आपका स्वागत करता हूँ इस वीडियो में। पूरी जानकारी दूंगा मैं टाटा कंपनी के द्वारा निकाले गए एक प्रोडक्ट के बारे में जिसका नाम है स्मार्ट स्पेन, और इसके साइज की बात करेंगे, वजन के बारे में बात करेंगे और वीडियो के एंड में इसके मूल्य की बात करेंगे, कितने रुपए के एक पीस आपको मिलता है ये। दोस्तों, अभी सबसे पहले आपको मैं एक जानकारी दे दूं, हम जब अपने घर के ऊपर टीन सेट का काम करवाने के बारे में प्लान बनाते हैं तो हमारे दिमाग में यही बात आती है कि जो भी स्ट्रक्चर हमारे घर के ऊपर टीन सेट के लिए लगेगा वो अच्छा solid हो, उसे जंग ना लगे और बार बार पेंट ना कराना पड़े, क्योंकि पेंट कराने से आपको पता है कि कितना सारा कॉस्ट खड़ा हो जाता है बार बार। तो ऐसा काम ही क्यों करना कि आपको बार बार प्रॉब्लम क्रिएट हो। तो हम आपको रूबरू करवाने वाले हैं एक ऐसे प्रोडक्ट से जिसमें आपका वेल्डिंग का खर्चा भी नहीं होगा और भविष्य में कभी आपने अपनी रूफ खोलनी हो, री इंस्टॉल करनी हो तो आप उसे आसानी से खोल सकते हैं। उसमें आपको किसी भी प्रकार की वेस्टेज नहीं होगी, साफ सुथरा मटेरियल आपका निकल जाएगा। तो साथियों, ज़्यादा टाइम मैं लूंगा नहीं, घुमा फिरा के बात करूंगा नहीं, सीधा मुद्दे के ऊपर आते हैं, आपको दिखाते हैं स्मार्ट स्पेन। ये देख सकते हैं आप लोग, Tata BlueScope Steel company की तरफ से एक ऐसा प्रोडक्ट, बहुत ही बेहतरीन कदम मैं मानता हूं, क्योंकि बहुत सारे कस्टमर्स को समस्या आती है जब वो घर के ऊपर टीन सेट लगाते हैं और बार बार पेंट करवाना पड़ता है, जंग लग जाता है लोहे को, लोहे को जंग लगने के कारण सीट भी खराब हो जाती है। तो ये एक ऐसा प्रोडक्ट है, ना ही इसे जंग लगेगा, ना ही इसे पेंट करना पड़ेगा, ना ही इसको वेल्डिंग होगी। ये मटेरियल आता है स्मार्ट स्पेन A Z one fifty, जो अपोलो कंपनी की या अनदर कंपनी की पाइप होती है, वो गैल्वेनाइज्ड कोटिंग होती है। ये एल्यूमिनियम प्लस गैल्वेनाइज्ड कोटिंग है, मतलब 150 जीएसएम कोटिंग इसके ऊपर की होती है। इससे कोरोजन लगने के चांसेस जो होते हैं वो नहीं होते हैं। आप लोग इसे अपने घर के ऊपर लगने वाली रूफ के लिए यूज करते हैं तो 30% आपके सेविंग होगी दोस्तों, क्योंकि जहां पे हम पांच परलिन यूज करते हैं वहां पे ये हमारे चार ही लगेंगे।
और अब मैं इसके साइज़ के बारे में बात करता हूँ। तो सबसे पहले साथियों मैं आपको बता दूँ, ये कंपनी ने पहले दो साइज़ में निकाले हुए थे। सबसे पहले आया था ये टी नाइन्टी में, तो T ninety ninety M M इसकी ये जो थी ब्रिथ थी, ये देख सकते हैं, ये वाला साइज जो था नाइन्टी एम एम था। और अब ये जो प्रोडक्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि उस प्रोडक्ट को लगाने के लिए थोड़ी सी समस्या क्रिएट हो रही थी, उसका साइज थोड़ा बड़ा था। अब कंपनी ने बहुत ही सराहनीय कदम उठाया हुआ है। कुछ हमारे भाई हैं कांगड़ा के, उन्होंने उनको कंपनी वालों को बताया था कि ये प्रोडक्ट जो है इसे आप चेंज करिए। तो टी सिक्सटी ये देखिए, ये बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट टी सिक्सटी। तो साथियों ये ऊपर का डाया देख सकते हैं आप, डेढ़ इंच का है ये टॉप का सरफेस जो है, इसी के ऊपर हमारी सीट जो है वो इंस्टॉल की जाएगी। आप लोग देख सकते हैं ये वाला सरफेस जो होता है। अच्छा, एक और पॉइंट मैं आपको बताता हूँ, सर्दियों के दिनों में अक्सर आप लोगों ने देखा होगा हमारे टीन सेट के बने हुए घर के अंदर मॉइस्चर आ जाता है। उस वजह से आपने देखा होगा जो पाइप होती है, पाइप के ऊपर पीला पीला निशान मतलब क्रोजन निकलना शुरू हो जाता है, क्योंकि पाइप को पानी लगेगा तो क्रोजन तो बनेगा ही बनेगा, बाहर निकलेगा ही निकलेगा। तो उस वजह से हमारी शीट भी ख़राब हो जा रही थी और हमारी पाइपें भी ख़राब हो जाती थी। अब ये प्रोडक्ट लगाने से आपको बहुत सारा फ़ायदा होगा, क्योंकि इसे क्रोजन नहीं लगेगा, ये पानी के संपर्क में आने से ख़राब नहीं होगा। तो साथियों कभी भी आप लोग टीन सेट लगवाएं तो इस प्रोडक्ट को ज़रूर लगाएं, क्योंकि ये प्रोडक्ट जो ऐसा प्रोडक्ट है, ना ही इसे आपको वेल्डिंग करनी पड़ेगी, ना ही इसे पेंट करना पड़ेगा। क्योंकि ये देख सकते हैं, अब मैं आपको बता रहा हूँ, ये वाला जो ग्रूव आप लोग देख रहे हैं, ये वाला ग्रूव जो है, ये इस ग्रूव में हमारे स्क्रू इंस्टॉल किए जाएंगे इसे फिक्स करने के लिए। तो आप लोगों ने देखा दोस्तों, जब हम लोहे की पाइप यूज़ करते हैं तो इस पॉइंट के ऊपर यहाँ पे जो है हम लोग वेल्डिंग करते हैं। मान लीजिए जैसे ये मैंने हाथ रखा हुआ है, ये मेरी ट्रेस है और ये रख दिया, तो यहाँ पे वेल्डिंग करनी पड़ती थी। अब वेल्डिंग का कोई काम नहीं है दोस्तों, बिल्कुल आसान हो गया है फैब्रिकेटर के लिए भी। आपने सिर्फ स्क्रू इंस्टॉल करना है और इसे फिक्स कर देना है। अच्छा, एक और बात आप लोगों के दिमाग में आ रही होगी कि अगर इसकी लंबाई ज़्यादा हुई, ट्रेस का गैप ज़्यादा हुआ और हमारा जो स्मार्ट स्पैन है वो सेंटर में ही आ गया, तो इसका ज्वाइंट कैसे देना है? तो ये भी एक अच्छा पॉइंट है आपके लिए। मैं बताता हूं दोस्तों कि आपने क्या करना है। इसमें आपने एक फीट का 12 इंच का ओवरलैप देना है, इसके ऊपर इसके ऊपर ओवरलैप देना है। ओवरलैप देने के बाद एक स्क्रू आपने यहाँ पे इंस्टॉल करना है, एक यहाँ पे करना है और एक एक दूसरी साइड पे करना है। और उसके बाद आप लोगों ने एक एक स्क्रू यहाँ सेंटर पे लगाना है। आपका ये स्मार्ट स्पैन इतना solid है तो ये बिल्कुल भी बेंड नहीं होगा और आपकी जो छत है घर के ऊपर जो टीन सेट लगेगा उसका वज़न भी कम होगा, क्योंकि इसके वज़न की बात की जाए तो ये आता है 10 किलो में, मतलब 10 किलो इसका वज़न होता है दोस्तों। और ये टी सिक्सटी है, सिक्सटी एम एम इसकी हाइट है, ये देख सकते हैं, ये जो हाइट है यहाँ से लेके यहाँ तक 60 एम mm इसकी हाइट है, ठीक है दोस्तों। और इसकी थिकनेस की बात की जाए तो इसकी थिकनेस जो है वो एक एम एम में है। ये आता है आपका A Z one fifty material, बहुत ही बढ़िया। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा इस प्रोडक्ट को लगाएं। यदि आपको कोई समस्या आ रही है, हमारे कुछ भाई होते हैं पालमपुर के, कांगड़ा के, नगरोटा, पालमपुर इत्यादि या मंडी के हैं, बहुत सारे आसपास के हमारे जो भाई हैं वो वो बोलते हैं कि हमें ये मटेरियल नहीं मिल रहा है। अगर आप लोग कांगड़ा से हैं तो sale area manager Shri Satish Sharma ji से आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। उनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, आप लोग उनसे मिलके बात कर सकते हैं, इस प्रोडक्ट के बारे में जानकारी ले सकते हैं। आपके मन में कोई भी शंका हो, कोई भी आपको कुछ बोले तो आप लोग अपनी शंका को दूर कर सकते हैं या मुझे कमेंट कर सकते हैं, मुझसे बात कर सकते हैं। या डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर से हैं तो sale area manager Shri Sanjeev Sharma ji से आप कांटेक्ट कर सकते हैं, उनसे बातचीत कर सकते हैं दोस्तों। क्योंकि घर के ऊपर जो टीन सेट लगाए जाते हैं उसके लिए बहुत सारा आ, मतलब ध्यान देना पड़ता है, क्योंकि ये काम जो है वो बार बार नहीं होते हैं। आपकी जमा पूंजी जो होती है वो इसके ऊपर लग जाती है दोस्तों। तो दोस्तों प्रोडक्ट एक ऐसा प्रोडक्ट लगाना है आपने जिसमें आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या ना हो। तो मैं रिकमेंड करता हूं अगर आप लोग टीन सेट का कार्य करवा रहे हैं तो इस प्रोडक्ट को लगाएं ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि ये बेहतरीन प्रोडक्ट है और इसमें आपको किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर प्रॉब्लम आती है, आपको समस्या आती है, कोई बात समझ नहीं आती है तो आप सीधे सेल एरिया मैनेजर से बात कर सकते हैं। उनका नंबर मैंने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। और रात हम साढ़े आठ बजे डेली अपने यूट्यूब चैनल के लाइव सेशन में आते हैं, वहाँ पे भी आप हमसे बातचीत कर सकते हैं। और दोस्तों जब भी आप लोग जो भी कस्टमर हैं अपने घर के ऊपर टीन सेट का काम करवाने वाले हैं, तो जब भी आपने मटेरियल लेना है, खुद जाना है, मटेरियल के बारे में भी ज्ञान होना चाहिए कि हम लोगों ने कौन सा मटेरियल लेना है। कुछ भाई तो ऐसे हैं जिनको ये भी मालूम नहीं होता है कि कितने एम एम थिकनेस होनी चाहिए पाइप की। जाते हैं सीधा मार्केट में डीलर के पास और बोलते हैं कि हमें मटेरियल दे दो। मटेरियल कैसा होता है, एक डीलर बोलता है कि टू एम एम थिकनेस की पाइप है, उसका वजन होगा साढ़े तेरह किलो। मतलब मान लीजिए हज़ार रुपये की एक पाइप आ गई। दूसरे डीलर के पास जाते हैं, भाई साइज की पाइप one point six M M की देते हैं, वो आती है आपकी ग्यारह किलो की, मतलब तो वो रेट दे देगा आपको आठ सौ रुपये। आप सोचेंगे उस दूसरे डीलर ने आपको महंगी दे दी और ये सस्ता दे रहा है, तो आपके माइंड में ये बात नहीं घुसेगी कि आप लोग ये देखिए कि थिकनेस कितनी है पाइप की। दोस्तों मैं आपको सिर्फ समझाता हूं कि आप लोग अपने घर के ऊपर जब भी रूफिंग का प्लान बनाएं तो अच्छा मटेरियल का चुनाव करें, जल्दबाजी ना करें। अगर कोई समस्या आती है तो बात करें और जो भी काम करना है सही ही सोच समझकर और उस जो जो आपने सामान लेना है उस प्रोडक्ट के बारे में आपको जानकारी होना ज़रूरी है। तभी तो मैं ये वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ, क्योंकि ये स्मार्ट स्पैन एक ऐसा प्रोडक्ट है जो आपके घर के ऊपर रगने वाली रूफ के लिए थर्टी परसेंट सेविंग भी करेगा, लाइट वेट होगा और ये जंग रोधक प्रोडक्ट है, क्योंकि ये एक ऐसी कंपनी का प्रोडक्ट है जिसका नाम है टाटा ब्लू स्कोप स्टील्स और इसका नाम है स्मार्ट स्पैन। इसे आप लगा सकते हैं। और दोस्तों, अधिक जानकारी के लिए आप लोग कमेंट करें और यदि आपका कोई सवाल है या कोई सुझाव है आप हमसे बातचीत कर सकते हैं। और दोस्तों, एक और मैं आपको बात बता दूं, जब भी आपने अपने घर के ऊपर रूफ का काम करना है तो आपने हर एक चीज़ के बारे में नॉलेज लेना है। आप कितने थिकनेस एम एम की पाइप ले रहे हैं, सीट कौन सी ले रहे हैं, स्क्रू कौन सा लगा रहे हैं, जो स्मार्ट स्पाइन लगाया जाए या पाइप लगाई जाए, इसमें कंपैरिजन देखेंगे आप तो आपको ये चीज़ जो है वो बिल्कुल सस्ती पड़ेगी। अब बात करते हैं इसकी लंबाई की। इसकी लंबाई की बात की जाए तो ये छः मीटर में आता है, यानी 20 फीट में आता है। और इसकी जो बात की जाए मूल्य की, सबसे इम्पोर्टेंट बात, अब हम आए हैं टॉपिक के ऊपर, ये कितने रुपए का एक पीस मिलता है दोस्तों। बहुत सारे भाई जो है वो मुझे बोलते हैं कि भाई आपने वीडियो के अंदर रेट नहीं बताया है, तो मैं स्पेशली उनको बता रहा हूं कि ये देखिए, अब मैं आपको रेट बता रहा हूं। इसका मूल्य है दोस्तों तेरह सौ पचास रुपये, तेरह सौ पचास रुपये एक स्मार्ट स्पैन का मूल्य रहेगा, 20 फीट लंबाई और इसका वजन रहेगा 10 किलो। ये मटेरियल आता है ए जेड वन फिफ्टी, यानी एल्यूमिनियम गैल्वेनाइज्ड कोटिंग के साथ। जंग रोधक है, लगाइए इसे ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि हमारे ज़िला कांगड़ा में बहुत सारे ट्रेसेस जो हैं इसकी लगाई जा चुकी हैं। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है और मैंने भी चार ट्रेसें जो हैं वो अभी तक इंस्टॉल कर दी हैं। अब नेक्स्ट प्रोजेक्ट जो है वो हमारा ज्वालाजी में स्टार्ट होने वाला है, तो आप लोग भी विश्वास रखिए, अच्छा प्रोडक्ट है टाटा स्मार्ट स्पैन का। और जितने भी डीलर्स हैं वो भी गाइड कर सकते हैं कस्टमर को कि आप इस प्रोडक्ट को लगाएं, क्योंकि ये प्रोडक्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया लाइट वेट और देख सकते हैं आप लोग, जब आप लगवाएंगे तभी आपको पता चलेगा। ऐसे इस प्रोडक्ट के बारे में आपको कोई नॉलेज नहीं होगा दोस्तों। अधिक जानकारी के लिए आप लोग हमें कमेंट कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। मेरा मोबाइल नंबर है seven zero one eight one seven eight seven four zero. तो दोस्तों, वीडियो आपको कैसे लगा, वीडियो में दी गई जानकारी से अगर आप लोग संतुष्ट हुए हो तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर करें, अपना फीडबैक जरूर दें। एक और बात एंड में मैं कहना चाहता हूं, जिन भाइयों ने रूफ ट्रस का काम करवाना है, हमारे जिला कांगड़ा से हैं, पालमपुर से हैं, नगरोटा से हैं, शाहपुर से हैं, या हमारे नियर बाई हैं, या हमीरपुर मंडी से हैं, तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं Tata Fabricatore Aman seven zero one eight one seven eight seven four zero. तो दोस्तों, आप मुझे जब मर्जी कॉल कर सकते हैं, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। और आप लोग भी जागरूक होइए, अच्छे प्रोडक्ट का चुनाव करें, रद्दी मटेरियल को छोड़िए, क्योंकि आप लोग सस्ते के चक्कर में चलेंगे तो आपको बार बार रोना पड़ेगा। बढ़िया मटेरियल लगाएंगे तो आपको उम्र भर सुख रहेगा, तो आपकी जो छत है वो सालों साल बेमिसाल रहेगी। तो इसी शब्दों के साथ अपनी वाणी को मैं विराम देता हूँ। अगर कोई गलती हो गई हो तो माफ़ करना। और संजीव शर्मा जी और सतीश बनियाल जी का मैं नंबर डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रहा हूँ। तो सभी भाइयों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। तां जितने भी साढ़े लास्ट बिच मैं बोलना लग्गेआ, प्हाड़ी बंदे हैन, पालमपुरे दे हैन, कांगड़े दे हैन, अगर तुस अपने घरै पर टीन शेड दा कम्म कराना चांह्दे तां कराई सकदे। कन्नै एह् प्रोडक्ट जी ऐ, एह् दिक्खा सकदे तुहां, जेह्ड़ा अहां परलिन यूज़ करदे, लोहे दी पाइपां लगांदे सीटां लगाने वास्ते, तो उसदी जगह पर अहां इ'यो यूज़ करी सकदे। ते इस जो यूज़ करने दा फायदा एह् ऐ कि इ'यो जंग निं लग्गना ऐ, कन्नै कल्ले तुहां कदी खोह्लना चांह्दे ढांचा अपना तां खोह्ली सकदे। कन्नै दूजी गल्ल एह्दी एह् ऐ कि एह् जी ऐ, एह् AZ 150 मटीरियल औंदा, एल्यूमीनियम गैल्वनाइज्ड कोटिंग कन्नै औंदा एह् आह्ला मटीरियल। कन्नै इस जो लगाने ते थुआढ़ी 30% जी है ना, है बचत होई जानी। अगर तुहां इस जो लगांदे न तां थुआढ़े बड़े भारी फायदे न। कन्नै कल्ले ओह् तुहां इ'यो खोह्लना चांह्दे तां बी आसानी कन्नै खोह्ली सकदे। कन्नै मेरा गलाया मन्नने तुहां, इ'यो प्रोडक्ट लगाने ओ। अगर नेईं लग्गा पता तां तुहां मिगी कॉल करी सकदे। कन्नै मैं रातीं ना 8:30 बजे यूट्यूब चैनल पर लाइव औंदा, तां जित्थूं तुहां अपनी जानकारी लेई सकदी। तो जय श्री राम, जय भोलेनाथ, जय माता दी।